गांवों के विकास को लेकर अब पंचायतों को मिलेंगे 6000 करोड़ रुपए। जी हां, आपने सही सुना, यानी कि गांव में सोलर लाइट लगाने के लिए, खेल के मैदान को सुदृढ़ करने के लिए, उद्यानों में खुला जिम बनाने के लिए, आंगनवाड़ी केंद्रों में सुविधाओं का विकास को लेकर, सौदागृह को लेकर, बस व ऑटो स्टैंड बनाने को लेकर, यात्री शेड बनाने को लेकर, सामुदायिक भवन बनाने को लेकर अब पंचायतों को 6000 करोड़ रुपए बिहार सरकार देगी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील और आप देखना शुरू कर चुके हैं Magadh Samvaad, जहां गांव शहर तमाम विकास की बातें आपके बीच हम लेकर आते रहते हैं कि क्या कुछ सरकार की योजनाएं चल रही है। पूरी खबर को बताने से पहले आपसे आग्रह है कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, तब जाकर आपको पूरी बात समझ में आएगा। चाहे आप वार्ड सदस्य हैं या मुखिया जी हैं या उनके अपने हैं या ग्रामीण हैं, पूरी खबर को अंत तक देखिएगा। और आपसे अब एक और आग्रह है कि अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आप इस खबर के संबंध में क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट करके बताइएगा। आपको बता दें कि बिहार की ग्राम पंचायतों को छठे राज्य वित्त आयोग की अनुशंसा पर वर्ष 2023-24 में साढ़े छह हजार करोड़ रुपए मिलेंगे। इस पैसे से पंचायती राज संस्थाओं के तहत ग्राम पंचायत में सोलर स्ट्रीट लाइट, खेल के मैदान, उद्यानों में खुला जिम की व्यवस्था, आंगनवाड़ी केंद्रों में सुविधाओं का विकास, सौदागृह, बस और ऑटो स्टैंड, यात्री शेड, सामुदायिक भवन का निर्माण कराना होगा। वहीं टाइड ग्रांट के तहत स्वच्छता के प्रति ठोस व सरल अवशिष्ट प्रबंधन, स्वच्छता के लिए गलियों का पक्कीकरण और नाली निर्माण, पेयजलापूर्ति, वर्षा जल संचय के तहत मुख्यमंत्री ग्रामीण पेयजल योजना का अनुरक्षण और रखरखाव और सार्वजनिक कुओं का जीर्णोद्धार सहित छठ घाट का निर्माण आदि कार्य किए जाएंगे। माने इन पैसों से इतने काम कराना है। पंचायत सरकार भवन के लिए राशि सुरक्षित रखी जाएगी। जिस पंचायत में अभी तक पंचायत सरकार भवन नहीं बना है वहां के लिए राशि सुरक्षित रखा गया है।
आपको बता दें कि राशि का भुगतान अंतिम वर्ष 2024-25 में होगा। आपको यह भी बता दें कि वित्त विभाग के सूत्रों ने बताया है, या उनके अनुसार हम आपको बता रहे हैं कि छठे वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर राज्य की त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों को उनतीस हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ का प्रावधान किया गया है। इस राशि का भुगतान वित्तीय वर्ष 2021-22 से वित्तीय वर्ष 2024-25 के बीच किया जाना है। इस आधार पर 2023-24 में 6,500 करोड़ की राशि दी जाएगी, जबकि अगले वर्ष 2024-25 में 8,000 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इन सभी पैसों का उपयोग जनोपयोगी कार्यों में किया जाएगा। यहां पर हम स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि साढ़े छह हजार करोड़ जो राशि मिलेंगे गांवों के विकास के लिए, उसमें कई तरह के आप काम करा सकते हैं। बैठकें करना है, योजनाएं लेना है और इसमें वार्ड सदस्यों की भी भूमिका होगी। जिस वार्ड में काम कराया जाएगा वहां के वार्ड सदस्य से सहमति के साथ ही वहां इस कार्य को संपादित भी कराना है। अब यह वित्त आयोग की अनुशंसा पर ग्राम पंचायतों में छठे राज्य वित्त आयोग की अनुशंसा पर 2023-24 में साढ़े छह हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे। तो इस तरह से अब गांवों को शहर की तरह बनाने की प्लानिंग बिहार सरकार को है। जिस प्रकार से शहरों में यात्री शेड हुआ करते हैं, सामुदायिक भवन होते हैं, बस स्टैंड होता है, ऑटो स्टैंड होता है, सौदागृह होते हैं, जिम होता है, खेल का मैदान होता है, जगमग करता हुआ स्ट्रीट लाइट होता है, वह तमाम काम, काम जो हैं आप अपने पंचायत में, अपने गांव में इस राशि से करा सकते हैं। इसके साथ ही गलियों को दम बिल्कुल स्वच्छ रखना है, स्वच्छता पर ध्यान देना है, इस पैसे से साफ सफाई पर ध्यान रखना है, गलियों को पक्कीकरण भी करा सकते हैं, नाली का निर्माण करा सकते हैं, पेयजल जलापूर्ति, वर्षा जलापूर्ति की व्यवस्था, कई तरह की बातें इसमें हुआ है। तो इन पैसों के विकास के लिए आपको अब गांवों को शहरों का लुक देना है, यानी कि सरकार चाहती है कि गांव भी शहरों की तरह दिखे। तो निश्चित ही अब इन पैसों से गांव जगमग होगा। फिलहाल हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए कि आपके गांव पंचायत के लिए क्या कुछ बिहार सरकार की ओर से खबरें निकल कर आ रही है और हम आप तक लेकर आने की कोशिश करेंगे। फिलहाल बने रहिए हमारे साथ और अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, एक और बड़ी खबर लेकर आपके बीच आ रहे हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए चाहिए इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।